उतरप्रदेश के मुख्रिमंत्री योगी आदितनाथ की आज यूपी की कई जिलों में जनसभाई प्रताबगर पहुँचे सीम योगी आदितनाथ सीम की जनसभा में पहुँची रतना सिंग बेटे के साथ काफिला लेकर पहुँची पूर्वसांसद रतना सिंग महिंदो पहर साड़े तीन बजे कानफूर में जनसवा को समोधित करेंगे सीम योगी आधरतनाश शाम साड़े पांच बचे लखनाओ केंट में करेंगे जनसवाई यूपी में 11 बधान सवा सीटों पर 21 सप्टूवर को होगा उप्चुना लखनाओ में स्वास्ते मंत्री का सीमो को निर्देश जैप्रताप सिंग ने सीमो को दिये आदेश सफाई को लेकर दिया आदेश अस्पताल में साफ सफाई कराने की ये निर्देश मरीजों की सुगधाओं का भी रखा जाये ध्यान 102-108 एंबुलेंस की बहतर मॉनिटरिंग मत्रा में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठ्वेड 25,000 के नामी बदमाश के पैर में लगी गोली बदमाश के पास दो बाइक दो तमंचे कार्तुस बरा मत्थाना गुवर्धन इलाके के मल सराय के पास का मामला दिवरिया में स्कॉर्प्यू टेंपू और मुपेट के बीच भडंत 24,000 समेत तीन की मौत 6 जखमी सलेंपूर मजवाली पार मर पर नदावर घट का मामला बिचनौर में स्कूल में बच्चे ज़ाड़ू लगाते हुए कैमरे में कैया प्रात्मिक विद्याले में बरतन साफ करते हैं बच्चे ज़ाड़ू और बरतन साफ करते हैं बच्चों का वीडियो वारर लिलूसी पार्क गर्ल्स हाई स्कूल का है पूरा मामला हापुर में अवायद पत्राफा गुदांपर चापा पुलिस ने फत्राफों का रखीरा किया बरामाध पुलिस ने एक आरोपी को भी किया गरफ़तार, आरोपी ने घर को बना रखा था गोदाम पर टाके बैन होने के बाद भी घर में रखेते पर टाके जसूर नगर कलॉनी का मामला मुझफर नगर के रोखाना में राजे हाइवे 69 पर लगे टॉल को भाकियों ने फ्री कर दिया है भाकियों ने धरने पर बैट कर टॉल फ्री करा दिया भारते कि जान यूनियन का कहना है कि हाइवे पर बने पुल का निर्मान बीच में छोड़ दिया गया है जब तक जमीन का मुआबजा अफ्लाइओवर के निर्मान की बास साफ नहीं हो जाती तब तक टॉल फ्री रहेगा जासी मंडल के कमिश्णर सुभाष चंदर शर्मा ने ललितपूर का धोरा किया कमिश्णर ने कलेक्टर सभागार समिक्षा बैठक की साथ ही धीयम मानवेदर सिंग ने एज़ियम के साथ नगर का भ्रमन भी किया कमिश्णर ने सुरक्षा के दृष्टी से दुकानदारों क केमरे लगवाने के लिए भी प्रेडित किया इसके साथ ही नगरवासियों से मिलकर बिचली पानी और शिक्षा जैसे मुद्दो पर चर्चा की ललिधपूर में गार्गी शिक्षिका योचना कारक्रम किया गया उस दुराण टीएम आनवेदर सिंग ने कारक्रम में शिरकत दी इस दुरदान टीएम ने कहा कि पड़ी लिखी बहूँ और बेटियों को गाओ महीं समान के साथ स्वाबलंबन मिलेगा महीं गारगी शिक्षिका ने बताया कि महिला स्वाबलंबन की तरफ पड़ता कदम है इलाबास सेंटर यूनिवर्सिटी में चातर संग भाली की मांग को लेकर चातर नेताओं ने अंदोलन तेज कर दिया है विश्वद्याले कैंपस में सुरक्षय कर्मियों ने जुलूस के दोरान चातरों और पूर्व चातर संग पदाधिकारियों को रोक दिया जिसे चातरों के विश्वद्याले के सुरक्षय कर्मियों के साथ भरंत हो गई जिसके बाद सुरक्षय कर्मियों ने चातरों को दोड़ा दोड़ा कर पीटा लालिटपूर में अवैत देशी सराब का कारोबार जोरो शोरो के साथ चल रहा है अपकारी विभाग और पुलिस ने देशी शराब के खिलाफ अभ्यान चलाया दुरान पुलिस ने ग्राम चीरा में चापे मार कारेवाई की जिस दुरान पुलिस ने एक दरजन से जादा देशी शराब की भट्यों को बरबाद कर दिया जासी में पिछले दिनों लोट और स्रेचिंगी घटनाए पुलिस के लिए चुनोती बनी हुई है जिसको गंभीरता से लेते वे सीपरी थाना पुलिस बदमाशों के तलाश में जुट कई है इसी दौरान पुलिस को जानकारी मिली है कि नहरू पार्क के पास से तीन लोग सोने चांदी के जवरात बेचने की बात कर रही है मुझफरनगे में पुलिस बदमाशों की बीच मुठपेड मुठपेड में एक बदमाश गंभीर रूप से खायल पुलिस ने गंभीर हालत में अस्पिताल में करवाया भरती दूसरा बदमाश नंथेरे का फायदा ठाकर फरार बदमाश के खिलाफ कई अपराधिक मामले है गंटी का बटन दबाईए और हिंदी खबर से जुड़ जाए